बिहार में रोजगार का औसर बड़े-बड़े उद्योग धंदे कैसे लगाया जा इस बिशे पर चल रहे कारिकरम का आज समापन है आज दूसरा दिन है आज मुक्हमंतलि नितीश कुमार खोद इस कारिकरम में सामील होंगे बड़े-बड़े बिजनेस मैं भी इस कारिकरम मे सामेर होने के लिए देश विदेश से आ हैं बड़े उद्योग पती जिस अडानी से पूरे कॉंग्रेस को काफी खीज है अडानी का नाम सुनते हैज इस संसत में बहाल मत जाता है कॉंग्रेस आरोप लगाती है तो बीजेपी संसत में अरानी के समर्थन में खड़े हो जाती है आज उसी अडानी गुरूप के लोग पटना में होंगे आपको बताते कि पर्णव अडानी आज नितीज कुमार के बिहार में उस मंच पर मौजूद होंगे जिससे बिहार में उद्योग के बारे में चर्चे किये जाएंगे कमल उसवाल भी मोजूद होंगे, राजेश अगरवाल भी रहेंगे और तुसार जैन भी रहेंगे, महस कुमार और दिलिब कुमार अमित शरावगी, स्याम सुंदर अगरवाल, धीरज पांडे, राम अगरवाल जैसे बड़े उद्रूगपतियों की मोजूदगी में आज बि बिहार में कितना योगदान वो देखना दिल्चस्प होगा दर्सल बिहार में उद्योग विभाग के तरफ से बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 प्लेनेरी सेशन का आज दूसरा दिन है और इस कारिक्रम का उद्गाटन आज मुक्रिमंत्री निती उश्कमार करेंगे पर्मुख कमपनियों और उद्योग विभाग के बिहार में निवेश प्रस्ताव से संबंधित समझोता पर आज होगा हस्ताक्षर आज तै होगा बिहार के अंदर कैसे बढ़ेगा रोजगार कैसे बिहार के लोगों को मिलेगा बिहार में ही नौकरी रोजगार काम इस मुद्धे पर आज बड़े बड़े उद्धूग पतियों के साथ किया जाएगा करार आपके बताते कि पिछले दिन यानि कि बुद्धुबार को जिस सेशन की सुरुबात हुई तमाम लोगों ने बिहार के अंदर घूम घूम कर या देखा भी कि कहाँ पर वो उद्धूग धंदे लगा सकते हैं कहाँ पर उनकी ठक्तिया लग सकती है कहाँ पर बिहार में निवेश करने से उनको फाइदा पहुँचेगा और बिहार को ज्यादा से ज्यादा लाब होगा आज उसी तीसा में बड़े पैमाने पर निटीश कुमार के समख्ष तमाम उद्धूग विबाग के जो अधिकारी हैं देश विदेश से जो आए हुए महमान हैं वो समझावता करेंगे हस्ताक्षर होगा उस प्लान पर जिसकी निटीश कुमार और बिहार के महाकरदम की सरकार रखना चाहती है उद्धूग विबाग के कारेकराम के माध्यम से सीधे तोर पर बिहार में रोजगार के उसर तलासने वाले नौजवानों को लाब पहुँचेगा देखना आए कि आज जब मुख्मंत्री निटीश कुमार तेजश्वी यादो समेर माहसेट सहीत बित मंत्री विदेच चौदी और अन्य जोनेता मौजूद रहेंगे और उनके साथ कई भी भागों के अधिकारी भी मौजूद रहेंगे और उनके साथ देश विदेश से आ पूत नेत्रुत वाली गटबंधन के निताओं के सामने कितना जगा दिया जाता है कितना सम्मान मिलता वो भी देखना होगा क्या कॉंग्रेस जिसका विरोध देश भर में करती है वो अडानी बिहार में उद्योग लगा पाएंगे वो देखना सबसे दिल्चस्प है अपना सबना पूरा करें और सभी को खुश खवरी दें